Hello friends, welcome to Yogita's kitchen. आज हम बहुत ही Tasty और बहुत ही healthy सिमली बनाने वाले हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और अगर आपको कुछ नया खाने का मन हो तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आसान है बनाने में और बहुत ही Tasty होगा। सिमली बनाने के लिए मैंने यहाँ पाव किलो रागी का आटा लिया है और इसे हमें गीला करना है तो उसके लिए मैंने यहाँ 200 ml पानी लिया है और पानी को थोड़ा थोड़ा डालकर इसे हमें मिलाते रहना है। इसे हम गीला इसलिए कर रहे हैं ताकि आटा अच्छे से पक सके और सिमली बहुत ही Tasty बन सके। तो मैंने यहाँ पहले थोड़ा सा पानी डालकर मिला लिया है, अब हम बाकी ये पानी को भी थोड़ा थोड़ा डालकर मिला लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पूरे पानी को डालकर मिला लिया है, क्रम्स जैसे बन चुके हैं। और थोड़े से आटे को देकर इस तरह दबाकर देखिए, अगर वो एकदम जुड़ जाए तो बस यही कंसिस्टेंसी है। फिर हम चलते हैं आटे को पकाने के प्रोसेस में। तो उसके लिए इडली के बर्तन में पहले प्लेट जितना पानी डालकर प्लेट को रखकर उस पर एक कॉटन का क्लॉथ डाल लीजिए। फिर इसमें जो रागी का आटा हमने मिलाकर रखा था उसे डाल लेना है। आटे को डालने के बाद कपड़े के चारों ओर को लेकर आटे को अच्छे से कवर कर लीजिए, यानी ढक दीजिए। फिर इस इडली के बर्तन को बंद कर कर 30 मिनट तक आटे को पकाना है। तब तक हम बाकी इंग्रेडिएंट्स को तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए एक मिक्सिंग जार में 150 ग्राम भुने हुए मूंगफली दे लीजिए और इसे हमें पीसना है। इसे ज़्यादा पाउडर नहीं करना है, सिर्फ एकदम बारीक बारीक ही पीसना है। तो देखिए एकदम बारीक बारीक मैंने पीस लिया है। 30 मिनट के बाद इडली के बर्तन को खोल लीजिए और जो कपड़ा है उसे ध्यान से लेकर एक बर्तन में हमें आटे को बदल लेना है। आटा गर्म होगा तो इसलिए एकदम ध्यान से करना है। और हाँ, आटा पकने के बाद हमें इसे इडली के बर्तन में नहीं छोड़ना है, इसे तुरंत ही दूसरे बर्तन में बदल लेना है। तो मैंने यहाँ बदल लिया है, अब इसे अच्छे से मिला लेना है। हमें इसमें जो बड़ा पीस है उसे छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेना है, तो इसके लिए अच्छे से मिला लीजिए। फिर जो बुने मूंगफली का पाउडर हमने किया था उसे डाल लेना है और 150 ग्राम गुड़ डालना है। मैंने यहाँ गुड़ को चाकू का इस्तेमाल करते हुए कद्दूकस किया है। अब इसे हम डाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ गुड़ को डाल लिया है, अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद इसमें हमें घी डालना है, तो मैं यहाँ एक स्पून घी डाल रही हूँ। घी डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद हाथों का इस्तेमाल करते हुए इसके छोटे-छोटे बॉल्स हमें तैयार करने हैं। आप अपने हिसाब से इसे कोई भी साइज़ से बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक बॉल बना लिया है, अब इसे एक प्लेट में रख लेते हैं। मैं आपको दूसरा बॉल भी बनाकर दिखाती हूँ। देखिए एकदम हाथों का इस्तेमाल करते हुए बना लेना है। तो बस मैंने यहाँ दूसरा बॉल भी बना लिया है।
तो बस रागी का इस्तेमाल करते हुए हमें simili ball तैयार कर लिया है। तो मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए एकदम Tasty लग रहा है। Tasty है, healthy है और आसान भी है। आप भी इस इमली के बॉल को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो Yogita's Kitchen को SCRIBE कर लीजिए और पास में बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद।